2023 as passed by लोकसभा जिन मान्य सदश्यों को इनियम 3 से उन के अधिन माम लोग को उठाने की अनुमदित प्रदान की गई है वे अपने माम ले अनुमदित पार्ट को वेक्तिकर रूप से सभा पटल पर रखने का कश्ट करें आईटर नमबर 16 मंत्री परिश्यत में अईश्वास का प्रस्ताओ स्री गोरव गोगेजी पेक पॉइंट सर सर सुबह जहां तक मैं जानता हूँ सुबह आपके आफिस में एक चिट्टी आया था सेकरेटरी जेनरल के आफिस में स्री राहुल गांधी जी गोरव गोगेज्टान पर पर बोल रहे है क्या हुआ था हम तवरा गांधीजी के वारेशल स्थने कि ऑट्टी थी न में एप्स्तीफजी एटेवे उप्स्तीफइन का शिट्टी आया है अभी पाराभ पिज चेंग हो एक क्या हो गया हो टोड़ा खुड़ा हमकोबिख शमाद्धि में रही सर्या है हमर्दै कर दोड्य में, इम अधिया में हम्ट रेक्ट कर्णार कर दोड़ागे अमध्यदेश में अभी ने sinsis a reap हुछ तो हावस को ऑरडर मेलेख सर अगर क्या हो रहा है क्या दर्खास दी गई है आप आप खुदी आप इस सदन की रक्षक है आपके दफ्तर के अंदर क्या बाचीत हुई है क्या हम बताएं कि प्रधान मत्री मोदी जी ने आपके दफ्तर के अंदर क्या-क्या बाते किये हैं हम नहीं कहते हैं कोवेट के सब्सक्राइए मानिय अध्यक्जी बताना चाहिए बताएए एक गंबीर आरोग वे मन्यक जग्जी बताईए प्रधार मंतरी जी का नाम लेते हुए है और चेहर के नाम लेते हैं ऐसे अनाब चेना भारब नहीं लगा सकते है वा उनको पता ना जाए दखतर में जो बात हम आपके विश्वास में रखते हैं और आप जो बात हमें कहते हैं उसको भी उसकी भी विश्वस्यता हम बचा के रखते हैं एक मिट आप सब एक मिट एक मिट एक मिट मैं बैठाओ ना माने लिए सदशे कभी भी कोई भी विशे ये मेरा चेंबर भी सदन आप जानते हैं वरिष्ट निता हैं कभी भी ऐसी टिपनी नहीं करना चीए जिसका कोई तथ्य और सकते ना हो पॉब्लिक डॉमैन में है इनों ने जो लेटर जिया है और प्रेस को भी कहा है अगर बंतरी महोदे अगर ये ऐसा नियम शुरू करना चाते हैं कि सदन आपके डफ्तर में जो बात होती है उसको बाहर हुजागर करना चाहेंगे तो बात हम भी रख सकते हैं सर हम भी उटा बात रख सकते हैं अंदर के तो इस प्रकार के आप सांसद्या मंत्री है अप संसद्या मंत्री है उसको इस प्रकार से आप उसका उलंगान बत करिया आप संसद्या मंत्री है आप को अपना कर्तब या याद रखिये अद्या आप अध्यक्स मौद अब एक मिट महत्पूर्ण विशे पर चर्चा कर रहे हैं कोई भी ऐसा हम इस सदन की गरिमा के नुसार बोले सदन की परंपराओं के नुसार बोले अध्यक्स मौद ने मैं इस प्रस्ताव को आपके समक्ष रखता हूँ और आपकी अनियुमती की अपिक्षा करता हूँ कि मैं अपना वक्त अभिया रखूँ अधियक्ष महोदे मैं सबसे पहले आपका अभार प्रकट करता हूँ कि आपने इंडिया अलाइंस के इस अविश्वास प्रस्ताफ को आपने स्विकार किया जब जब आपने पूछा कि इस अविश्वास प्रस्ताफ के समर्थन में कौन-कौन खड़ा है तो मुई इस मन से हमारे सारे इंडिया लाइंस दलो के सांसुदों को मैं धन्यवाद और अभार प्रकट करता हूँ सर ये अविश्वास प्रस्ताफ हमारी मजबूरी है ये हमारी मजबूरी है कि हम अविश्वास प्रस्ताफ हमें लाना पड़ा क्योंकि ये बात कभी भी संख्या की नहीं थी ये बात हमेशा इंसाफ की थी मनिपूर के इंसाफ के लिए प्रस्ताव रख यह इंसाफ मनिपूर की है मनिपूर के लिए है इनसाफ है महोदेब मैं निम लेकर प्रस्ताव पेश करता हूं कि ये सभा मंत्री परिश्रत में विश्वास का भाव व्यक्त करती है सर अध्यक्ष महुदे ये अविश्वास प्रस्ताव मनिपूर के लिए हम लाए हैं इंडिया अलाइंस क्योंकि मनिपूर आज इंसाफ मांगता है मनिपूर का युवा इंसाफ मांगता है मनिपूर की बेटी इंसाफ मांगती है मनिपूर के किसान इंसाफ मांगते है मनिपूर के छात्र इंसाफ मांगते है और मार्टेन लूतर किंग ने कहा है कि अगर कहीं भी ना इंसाफी हो तो वो हर जगा के लिए इंसाफ का खत्रा बन सकता है इंजस्टिस एनिवेर इस थ्रेट तो जस्टिस एवरिवेर तो यह जो धटना है मनिपूर में हो रही है इसको यह हम ना समझे कि उत्तर पुर्वांचर की किसी कोने में हो रहा है यह भारत में हो रहा है साथ अगर मनिपूर जल रहा है तो भारत जल रहा है अगर मनिपूर मे आग लगी है तो भारत में आग लगी है अगर मनिपूर विभाजित हुआ है तो भारत विभाजित हुआ है तो आज हम सिर्थ मनिपूर की बात नहीं कर रहे हैं हम भारत की बात कर रहे हैं सर हमारी मांग स्पश्ट थी कि देश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री सदन में आए अपनी बात रखे अपनी सम्मेदना प्रकट करे और उस पर सारे पार्टी समर्थन दे और मनिपूर को एक संदेश जाए कि इस दुख की गड़ी में पूरा सदन मनिपूर के साथ हैं मनिपूर में शान्ती चाहते हैं यह हमारी अपेक्षा थी यह हमारी अपेक्षा थी लेकिन अफसोस की बात है कि ऐसा नहीं हुआ प्रधान मंत्री महोदे ने एक मौन वरत लिया कि सदन में ना लोकसभा में कुछ बोलेंगे ना राज्यसभा में कुछ बोलेंगे और इसलिए अध्यक्ष महोदे यह नौबत आनी पड़ी कि हम अविश्वास प्रस्ताफ के द्वारा प्रधान मंत्री महोदी जी का मौन वरत हम तोड़ना चाहते हैं साफ साफ तीन सवाले प्रधान मंत्री महोदे से सवाल पहला कि आज तक वो मनिपूर क्यों नहीं गए राहुल जी गए इंडिया अलाइंस के विवेंड पार्टी जी गए गरह मंत्री जी गए मोस खॉम गए पर देश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री मोदी जी क्यों नहीं गैस यह है सवाल पहला सवाल दूसरा कि लगभक अस्ती दिन क्यों लगे प्रधान मंत्री मोदी जी को मनिपूर पे कुछ बोलने के लिए और जब बोले तो सिर्फ 30 सेकेंड के लिए बोले और उसके पस्चात आज तक भी प्रधान मंत्री मोदी जी के तरफ से ना कोई समवेदना का शब्द ना कोई शांती की याचना मंत्री मंदल बोल रहे हैं कि हम बोलेंगे हम बोलेंगे आप बोलें आपको किसी नहीं रोका लेकिन प्रधान मंत्री मोदी जी एक प्रधान मंत्री होने के नाते उनके शब्दों में जो महत्व है वो किसी मंत्री के शब्दों में नहीं है माप कीजिए लगा प्रधान मंत्री मोदी जी अगर प्रधान मंत्री होने के नाते एक शांती की पहल करें उस कदम में जो ताकत है वो किसी मंत्री या किसी सांसत में वो ताकत नहीं है प्रधान मंत मुख्यमंत्री को बरखास क्यों नहीं किया आपने गुजरात में जब निर्वाचन आये गुजरात में जब आपको अपनी राजनीती कंड़नी थी तो गुजरात में मुख्यमंत्री बदल दिये एक बार नहीं दो बार उत्राखंड में निर्वाचन आ रहे थे तो उत्राख मनिपूर के मुख्यों मंत्री में ऐसा क्या आपने विशेश आपका आशिरवाद आप दे रहे हैं जिन्हों ने खुद कबूल किया है कि आज मेरे कारण एक इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है ये तीन सवाल हैं सर और शायद इन तीन सवालों का तीन उत्तर भी है प्रधान मंत्री मोदी जी मनिपूर पर क्यों मौन है शायद उस प्रशन का उत्तर भी तीन है पहला उत्तर कि प्रधान मंत्री मोदी जी को कबूल करना पड़ेगा कि उनकी डबल इंजिन की सरकार उनकी सरकार मनिपूर में व्यर्थ हो गई है विपल हो चुके है इसलिए लगबक साथ हजार लोगों आज शिविर में हैं, लगबक छे हजार पांफ सो FIR हैं और मुख्यमंत्री, प्रदेश के मुख्यमंत्री होने के नाते, जो एक समवात का वातवरन बनाना चाहिए था, जो एक शांती, अमान और सद्भावना का वातवरन जो बनाना चाहिए था, आज उन्होंने सिर्फ में महीने से नहीं पिछले दो तिन सालों से ऐसे कुछ भड़ताओं उन्होंने कदम लिये हैं जो आज समाज के बीशमार्ट तनाफ पैदा हो गया है आज हम मनिपूर गए हैं क्या मनिपूर में ये सबसे पहला हिंसा हुआ है नहीं क्या उतर पुर्वांचल में ये सबसे पहला हिंसा हुआ है नहीं इससे पहले भी हुए हैं मनिपूर में भी हुए हैं मैं खुद उतर पुर्वांचल का हूँ मैं खुद जम्मेवारी से कहता ह की हुए हैं लेकिन पहली बार अरे आप में से तो कोई गया भी नहीं आप क्या जानेंगे पहले जाओ और फिर हमें परामश दो पहले आप लोग जाओ सर हम गए और बहुत दुख हुआ कि हमने समाज में दो वर्गों के बीच ऐसा बटबारा समाज के दो वर्गों के बीच हिदे में इतना अक्रोश इतना गुस्सा हमने पहले कभी नहीं देखा हमने पहले कभी भी नहीं देखा कि आज समाज का एक वर्ग दूसरे के प्रती बजले की भाशा का प्रयोग कर रहा है हमने कभी भी नहीं देखा कि एक प्रदेश में एक ऐसी लकीर खीच दी गई है कि पहाड पे एक बर के लोग रहते हैं और वैली में एक बर के लोग रहते हैं अफसोस की बात है सर कि जो सरकार एक इंडिया की बात करती है आज उन्होंने दो मनिपूर आपने बना दिये हैं आपके राजनीती से दो मनिपूर आज बन गए हैं मैं मनिपूर के मुख्य मंत्री को इस सदन से पूर्ष प्रधान मंत्री बाजपाई जी की राजधर्मों को याद करने के लिए सला दूँगा जुनों ने कहा कि राजा के लिए शासक के लिए प्रजा में भेग नहीं हो सकता ना जन्म के अधार पर ना जाती के अधार पर ना समुदाई के अधार सर आज इस महाल में अगर सबसे ज़्यादा पीड़ा किसी को जेलना पड़ा है तो महिलाओं और बच्चों को हमने देखे हैं वो वाइरल वीडियो में उनका मैं उलेक नहीं करना चाहूंगा उससे सब को पीड़ा हुआ पर ऐसे मुख्यमंतिर जी ने स्वयम कहें कि ऐसे सो फाइर हैं हम भी गए हैं सर इंडिया डेलिगेशन हमारे संसदिय दल उस परिवार से हम मिलके आए हैं जिसमें दो महिलाओं के साथ इतना बुरा विवाहार हुआ अत्याचार हुआ हमने ऐसे भी एक परिवार से मिले जिस इसमें एक 80 साल की महिला जो एक स्वतंतता संग्रामी की पत्नी थी उसको घर के अंदर बंद करके जिन्दा जला दिया जो दो महिला जिसको लेकर राज स्प्रीम कोट तक ये बात गई है उसमें से एक महिला का पत्नी कारगिल में हमारे देश के लिए हमारे सीमा को अचाया पर मैं अपने घर और अपने परिवार को नहीं बचा पाया जब हम उनसे मिलते हैं तो हमको क्या कहें आप लोग कहते हम फोटो अप करने गये ते सरदुख के समय में समवेदना उनको देने गये ते आज महिलाओं बच्चों के साथ आओंगा अब सारे बातों पर सब पर आओंगा अब धर्मय जगा को भी बक्षा नहीं गया धर्मय अनुस्थान पर भी आज भीड घुसी और उसका असम्मान किया अज इंटेनेट नहीं है आप कहते हैं कि सब नॉर्मल है स्थेर है आज इंटेनेट नहीं है बच्चे स्कूल नहीं जा पारे लोग अपन पर अत्याचार हुआ है वो अपने बात ही नहीं रख पा रहे वो तो वीडियो वाइरल हो गया नहीं तो मुझे लगता था कि आज तक प्रधान मंतरी बोदी जी मौन रहते हैं अगर वीडियो वाइरल नहीं हो पर ऐसे हजार से ऐसे अत्याचार हुए लेकिन वहां के मुख्य मंतरी क्या कहते हैं अभी ड्रग के उपर वो होते हैं यह सब ड्रग के लिए हुआ है अध्यकष महोदे बहुत गंभीर पूरवक में यह बात अपने आपके समक्ष सदन में रख रहा हूं कि मानिपूर के मुख्य मंतरी की कार्याला ऐसे जब एक ड्रग माफिया के बड़े नेता को वहां की पुलीस ने पकड़ा तो मुख्रमंत्री के दफ्तर से फोन गया कि उस ड्रग के माफिया को बचाओ रिहा करो और वो ड्रग का माफिया कौन था? वो ड्रग का माफिया आपी की डल के आटोनोमस डिस्टिक काउंसिल के चैर्मेन थे जो वहाँ पे जब इटोचा सिंग को पकड़ा गया लॉयंग बंग लॉयंग नंग बंग इटोचा जब इस व्यक्ति को पकड़ा गया तो मुख्यमंत्री के दफ्तर से फोन गया कि इसको रिहा करो और ये इटोचा कौन है वहीं के राजिय सरकार के पी-ए-ची मिनिस्टर सुशीद्रों के भाई हैं आज ये इन सरकार राजिय में ड्रग्स की बात करते हैं ड्रग्स के साथ मुख्यमंत्री महोदे के डफ्तर का तालकात हैं ये बात मैं नहीं कर रहा वो पुलीस अफसर जिनको इनकी राजिय सरकार ने मेडल दिया वो आज वो बात कर रही है कि ये सरकार ने मुझे मेडल दिया और यही सरकार मुझे ड्रग से जुड़े हुए इनके दल के नेताओं को छोड़ने के लिए कह रही है उन्होंने अपना मेडल बापिस कर दिया राजे सरकार ये जे ने पॉपी फर्मिंग की बात करते हैं आज आपका ही नार्कोटिक्स और फीर्शे और आफेर्श बोर्डर न अबी ये कहता है दिस्केल फ़पी प्लांकेशन इं मनिपूर्ड has spread across 15,400 acres of land in the hills between 2017 and 2023, 2017 में आपकी सरकार रही थी. आज, Indian Forest Survey Report 2021 में कहता है that within two years time, the forest area of Manipur has decreased by 248.63 square kilometers. यह आपके सरकार के नजर के सामने वहां के जंगलों को काटा जा रहा है और पपी फार्मिंग को बढ़ावा दिया जा रहा है. ग्रह मंतोरी ड्रग्ज को लेकर बार-बार वक्तिवयद देते हैं लेकिन ग्रह मंतोरी मोहदय आपको भी पता है कि पिछले 5-6 सालों में ड्रग्स की ये समस्या कमी नहीं थमी नहीं बढ़ती जा रही है लग बग 2017 में NCRB का डेटा है 1113 केसेज 2021 में 3611 तो ड्रग्स की समस्या आज बढ़ती जा रही है तो कही न कही प्रधान मंत्री जी चाते हैं कि वो मौन रहे ताकि उनकी राज्य सरकार की छवी धूमिल नहों क्योंकि उनको छवी से लगाव है चाहे लोगों पर अप्याचार हो ड्रग्स की समस्या बढ़ी हो ये उनके लिए महत्वनी रखता है पर जैसे कि मैंने कहा कि उनके मौन रहने का कारण तीन है अभी तो मैंने सिर्थ एक कारण का उजागर के और दूसरा कारण ये है और बहुत मैं सम्मान पूर्वक ये बात कहना चाहता हूँ दूसरा कारण प्रधान मंत्री मोदी जी का मौन रहने का ये है कि आज भारत के इंद्र सरकार का ग्रह विबाग और राष्ट्य सुरक्षा सलकार आज विफल हुए है क्या हो रहा मनिपूर में पांच हजा से ज्यादा हतियार आज लोगों के हाथों में हैं लगबख 35 पुली स्टेशन्स में भीड वहाँ जाकर वहाँ से हतियार अपने साथ ले जाते हैं कभी आप जितने भी राज्यों का आपने जो उजागर किया है कभी ऐसी स्थिती देखी है कि दो महीनों में एक भीड पुली स्थाने में जाकर पुली स्टेशन्स में जाकर वहाँ पे जो हतियारे वो लेके जाती है क्या क्या हतियार ले गए हैं क्या क्या हतियार लूट के ले गए हैं इनसास राइफल एके 47 लाइट मशीन गन सेल्फ लोडिंग राइफल एसेम सी मॉटर ग्रेनेड बुलिट प्रूफ जैकेट छे लाग एनिउमेशन छे लाग गोलिया आज लोगों के बीश में कि ये राष्ट्य सुरक्षा का मामला नहीं है कहां है राष्ट्य सुरक्षा सलाकर ये जो बंदूख है ये जो गोलिया है किस पर चलाएंगे ये गोलिया हमारे भारतिय सेना के नौजवानों पर चलाएंगे ये गोलिया मनिपोर के पुलीस पर चलाए जाएंगे ये गोलिया मनिपूर के निहत्ते लोगों पर बरसाए जाएंगे क्या क्या आपने आज ये जो हतियारे सिर्फ मनिपूर तक सीमित नहीं रहेंगे सर लगबग ये जो छे लाक अम्यूनेशन है गोला बारूद है के 47 ये तो यूद के हतियार है ये यूद के अस्तर है ये सिर्फ मनीपूर तक नहीं सीमित रहेंगे ये आज उत्तर पुर्वांचल में भारत के अलग-अलग जगा में ये हतियार जाएंगे और भारत की समाज को आज अशान्ति का बातावरन बनाएंगे तो क्या कर रहे हैं आज दुख की बात है ये अभी मुख्यमंत्री पहले तो समाज पर दोश्ट ठेरा रहे थे अब मुख्यमंत्री मनीपूर के मुख्यमंत्री केंद्र सरकार और असम रैफल्स पे आज निशाना सांद रहे हैं आज ही हमें सुनने में मिला कि असाम राइफल्स जिसको जिम्मवारी दी गई है देश को लोगों को बचाने के लिए उनको हटाया जा रहा है मुख्य मंत्री के घर के जो विधायक हैं मैं उनका नाम नहीं लूँगा वो पूछते हैं कि एतनी हत्यार कहां से आए क्या कर रही है केंद्रिय शासित सुरक्षा दल यह असाम राइफल्स किसके अनुसार काम करता है यह असाम राइफल्स ग्रह विभाग के मंत्राले से इनको निदेश जा जा पा है जाम राइफल्स के जवान पर उंगली उठा रही है यह यह बनाएए 21-20 सधी के भारत में ऐसे हम समधान कर रहे हैं पिछले तीन महिनों से आज सुप्रीम कोट ने जो जांच कमिटी बैठाई उससे साफ-साफ ताभित होता है कि सुप्रीम कोट ने भी आज केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो काम है उसको स्विकार नहीं किया है आज इसलिए कमिटी बेठाई गई है मैं पूछना चाहूंगा कि ग्रहाम मंत्री आपने 51 मेंबर्स का कमिटी बठाया कितने बार वो कमिटी बैठी आप तीन दिन थे आप वहाँ पे गए 51 अपने 50 कमिटी बठाई अच्छी बात है लेकिन वो कमिटी आज तक असफल रही ग्रह मंत्री ने कहा कि मैं 15 दिन बाद मैं आऊंगा पर ग्रह मंत्री पंद्रा दिन हो गये हैं पर मनीपूर में दिखाई नहीं दिये हैं जब एक सस्पेंड़ इंसरजेंसी ग्रूप यूके एलेफ यूनाइटेट कुकी लिबरेशन फरंट का चेर्मन एसेस हाउके लीगल बयान में एफिडिविट में ये बात कहता है कि भाजपा ने 2017 और 2019 के निर्वाचन में एक उगरपंती संगठन का उन्होंने सहयोग लिया एक लीगल एफिडिविट में ये बात चेरा ये है इनका राश्रवाद जो राष्ट्रवाद देश की अखंडता को अज सत्य के दावों पे आज भूल चुका है ये राष्ट्रवाद है कि जो आज देश के अखंडता की सत खिलवाड कर रहा है आज उत्तत पूर्वांचल में आपके बड़े बड़े जो भी बाते हैं सारे अभी तक नाकाम रहें NRC की बात करते हैं आज तक NRC असम में लागू नहीं हुआ CAA की बात करते हैं ऐसा एक माहौल वहाँ पे हुआ कि पूर्फ जपान के प्रधान मंत्री असम नहीं जा पाई नागा पीस प्रेमवर्क आठ साल हो गए अभी तक हमने नहीं देखा कि ये नागा पीस प्रेमवर्क में हुआ क्या है ग्रह मंत्री आज नागा विधायक से अलग से मिलते हैं मनिपोर के से आए हुए कुकी विधायक से अलग से मिलते हैं क्यों नहीं आप सबको एक साथ मिलकर बुलाएं और शान्ती की अपिक्षा करें ये अलग अलग मीटिंग क्यों ऐसे उत्तर पूर्वांचल की समस्या नहीं सोजेगी कि अगर आप समाज जाती धर्म के अधार पर बटवारा करें आपको साथ में लेना पड़ेगा पहली बार हम ये देख रहे हैं कि दो उत्तर पूर्वांचल के राज्य असंब और विजुराम के पुलीस अफसर एक दूसरे गोली चला रहे हैं ये आपकी राश्ट्र सुरक्षा की नीती है इसी बात का उजाकर राहूल गांदी जी ने इस सदन में क्या था जब उन्हों आज जो तीसरा कारण में आना चाता हूँ जिसके कारण प्रधान मंत्री मोदी जी मौन है पहला उनकी राज्य सरकार विपल थी दूसरा उनका ग्रह विबाग और राश्ट्र सुरक्षा सलकार विपल रहे और तीसरा प्रधान मंत्री मोदी जी के मौन रहने का कि वो अपन वो कभी जन्ता के सामने कबूर नहीं करना चाहते हैं, मौन रहना पसंद करते हैं और ये पहली बार नहीं हुआ है, ये पहली बार नहीं हुआ है, जब भारत के स्वण परदक लाने वाले कुष्टी के महिला खिलाडी जब सड़क पे जब विरोज कर रहे थे तो प्रधान मं मौन थे, जब 750 किसान अंदोलन पे उनकी जीवन गई बलिदान दिया शहीद हुए तो प्रधान मंत्री मौन थे, जब 2020 में दिल्ली में रायट्स हुए, दंगे हुए, पर विदेश के एक सरकार के नेता आये थे, उस हमें भी प्रधान मंत्री मौन थे, जब अडानी पर इ कि कितने बार अडाली जी, एक विशेश कंपनी, एक विशेश कंपनी को प्रधान मंत्री के से साथ जाने पर उनको सुविदा हुआ, तो प्रधान मंत्री मोधी जी मौन थे, जब हम बार बार पूछते हैं, सर बड़ी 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 आस्चरि, आश्चरि की बात है कि सर, कि अभी तक मैंने प्रधान मंत्री का नाम लिया, अभी तक मैंने मुख्यों मंत्री का नाम लिया, अभी तक मैंने ग्रियम मंत्री का नाम लिया, अभी तक इनों के तरफ से विरोट नी आया, लेकिन जब एक विशेश कंपनी के मालिक का नाम लिया, तो ये सारे मंत्री उसान सब खाले होगा। किसकी सरकार है सर, ये किसकी सरकार है, जब चीन पर हमने सवाल किया, जब चीन पर पूछे, मैं चीन पर आता हूँ, जब चीन पर हमने सवाल किया, कि चीन हमारे सीमा के अंदर कितने किलो मीटर पर है, तो प्रधान मंत्री मोधी जी मौन रहे है। प्रधान मंत्री मोदी जी ने G20 के बाली समेट में प्रेजडेंट शी जिंग पिंग के साथ क्या बाचीत की उनके विदेश मंत्राले ने इसको छुपाने की कोशिश की लेकिन जब चील्ड के विदेश मंत्राले से बात आई तो भारत सरकार के विदेश मंत्राले ने खुद कबूल किया कि हाँ हमने ये बात हमने चुपाई थी कि बहुत संवेधन शिल बाते कदान मंत्री मोदी जी ने शी जिंग पिंग के साथ बाली में किया हम पूछना चाहते कि क्या बाते की आपने, क्या आपने, क्या समझोता हुआ, क्या बताएंगे, विदेश मंत्री ने कुछ दिन पहले सब के समक्ष पे एक स्टेटमेंट रखा, पुरू स्टेटमेंट पर पी, बाली में प्रधान मंत्री मोदी जी और प्रेजडेंट राश् कश्बीर के पूर राज़ेपाल ने कहा कि उन्हों ने प्रधान मंत्री को फोन किया था, तो अब ये राज़ेपाल ने क्या कहा, कि उनको चुप रहने का सलाफ उनको मिला, प्रदान मंत्री मोदी जी मोन रहे जब पूर्द एक राजयपाल ने कहा कि हमने शुरक्षा मांगी थी हमारे पुलवामा के जवानों के लिए लेकिन हमको कोई शुरक्षा नहीं मिली जब ऐसा गंभीर बात एक पूर राजयपाल आपकी चुड़ीवी राजयपाल ने रखा तो प्रदान मंत्री मोदी जी मौन रहे जब कोविड में सेकेंड वेव में लोग के सासों में फाफ्रों में आक्सिजन नहीं था तब प्रदान मंत्री पस्चिम मंगाल में वोट मांग रहे जब मनिपूर में बहिलाओ पर अत्याचार हो रहा था तो प्रदान भी प्रदा इस देश की इतिहास में हमने दूसरे प्रधान मंत्री भी देखे हैं, हमने ऐसे भी प्रधान मंत्री देखे हैं, जिन्हों ने उत्तर पुर्वांचल और भारत की समवेधना को समझा, मैं उधारन देना चाहता हूं, जब असम में हमारा असम अकॉर्ड हुआ 1985 में, तो असम में हमारी कॉंग्रेस की सरकार थी, लेकिन शांती के पहल के लिए उस समय के प्रूफ प्रधान मंतीर राजीव गांदी जी ने कहा, कि कॉंग्रेस की सरकार बरखास होनी चाहिए, हम एक निर्वाचन लाना चाहते हैं, ताकि शांती आगे बड़े, ये हमारा राश्चवादे, कि दर से उपर हमारा देश, ये हमारा राश्चवादे, जब मीजो अकॉर्ड हुआ, सुन लीजे, सुनने का धेरे रखिए, जब मीजो अकॉर्ड हुआ 1986 में, तो मीजोरा में हमारी सरकार थी, लेकिन राजीव गांदी जी ने, लाल कहां के पूल आलडेंगा जी, मीजोराम के इंटरेम गर्वर्मेंट के मुख्या मंत्री बने और निर्वाचन, ये है कि हमें सत्ता नहीं, हमें शांतिप चाहिए उत्तर पूर्वान चलगे, अगर सत्ता खोनी पड़ी, डल का बलिदान देला पड़ा, तो उत्तर पूर्व गए थे, और जगा जगा पर लोगों ने इन दोनों का स्वागत किया, और उनने कहा, स्वागत राजीव गांदी जी, वेल्काम राजीव गांदी जी, आप शांति के प्रतीक हो, ऐसा पहल प्रदान मंत्री मोधी जी, मनिपूर में क्यों नहीं करते हैं, हम उनका समर्थन क करेंगे, इस सदन में, जब 2012 में असम में, कोकराजार में जब हिंसा हुआ, तो इस सदन में, लोकसभा में, राज्यसभा में, प्रदान मंत्री, हमारे पहले प्रदान मंत्री, डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने इस सदन में उनने बात रखी, जब कोकराजार में जब हिंसा प्रदान मंत्री मौनमौन सिंह जी बहाँ पर गे और उन्हों ने क्या कहा? उन्हों ने कहा? असमबे जाकर, we are one people, we are one nation, we must live together as such, we must restore peace and calm throughout the area. ऐसी बाते प्रदान मंत्री मोदी जी क्यों नी कहा? चलिए मेरे दलका नहीं, मैं आपके दलका उधारन लेता हूँ. जब 2002 में गुजरात में जब दंगे हुए, तो उस समय के प्रदान मंत्री वासपाई जी गुजरात गए थे, शाह आलम के वो रेफ्यूजी कैप में गए तो सीधा सीधा सर मैं प्रदान मंत्री जी से तीन में हमारे याचना हैं, तीन हमारे याचना है, याचना एक कि वो सदन में आकर अपनी बात रखे, लोकसभा में आए और राजयसभा में भी जाएं, लोकसभा में भी आए और राजयसभा में जाएं, हमारी याचना दूसर कि वो मनिपूर जाए और पूरे पार्टी को लेके जाए ये बात हमने सदन के प्रारम होने से भी पहले कहा था कि अगर प्रदान मंत्री पूरा मनिपूर को बे एक All Party Delegation लेके जाएंगे तो हम सब उसमें शामिल होंगे और हमारा तीसरा ये याचना है कि मनिपूर के विभि आज इंडिया अलाइंस को बदनाम करने में तुले हैं देश के नाम को आज बदनाम करने में तुले हैं अफसोस की बात है अफसोस की बात है जब आप जब आप पॉपिलर फ्रांट ऑफ इंडिया की बात करते हैं इंडिया मुजाही हिदीन की बात करते हैं इस इंडिया कं की बात करते हैं हम इंडियन एफोस की बात करते हैं आप जब इंडिया को बदनाम करते हैं तो हमें तो भारत का तिरंगा दिखता है जहां पे गिरवा है सपेध है हरा ही और भीच में अशो का चक्र आज नफ्रत एक हतियार बन चुका है नफ्रत एक हतियार बन चुका है वो जीतने के लिए वो चाहे मनिपूर में हो वो चाहे हर्याना में हो वो चाहे करनाटक में हो वो चाहे मध्यप्रदेश में हो आप जितना भी नफ्रत फिलाएं आप जितना भी नफ्रत फिलाएं हमने राउल जी के नेत्रत्रों में भारत जोड़ो यात्रा किया है आपके नफरत के बाजार में हम जगा जगा पे महबत का दुकान खोलेंगे हम सविधार की सुरक्षा करेंगे Our Constitution that talks about equality, liberty, justice, fraternity हम इस सविधार के आदर्शों की हम सुरक्षा करेंगे आप पुणजी पतियों का विकास चाते हैं, सबका विकास कहते हैं लेकिन करते हैं पुणजी पतियों का विकास और वो भी सिर्फ 6 पुणजी पतियों का आज भारत में एक ऐसा व्यवस्ता देखा है कि 6 कंपनियों के पास आज 25% प्रतिशक पोर्ट है 45% cement production है 33% steel production है 60% telecom production है 45% coal production है यह है आपका विकास का model यह है आपका विकास का model मैं उस company का नाम नहीं लूँगा जिस आप उतेज़ेत हो जाते हैं लेकिन दूसरे company को तो अलाम ले सकता हूँ यह कैसा प्रक्रिया है सर यह कैसा competitive economy बना रहे है जब एप्रल 2030 में Shree Sement संगी इंडस्टी को खरीदना चाता है तो जून में ही Shree Sement पर IT का department का raid होता है और जुलाई 2023 में Shree Sement acquisition से बाहर निकलता है और अगस्ट में अडानी का अमबूजा सिमेंट संगी इंडस्टी को खरीदना चाता है ऐसा economy आप बनाएंगे हम चाते हैं पुझी पतियों का विकास नहीं हम चाते हैं कि किसान का विकास हो जिससे राहुल जी मिले है हम चाते हैं वो मेकानिक का विकास हो जिससे राहुल जी मिले है हम चाते हैं वो factory worker का विकास हो जिससे हमारे पास आते हैं small business, वो traders जो हमारे पास आते हैं, हम उरका विकास चाहते हैं, आप गरीबों की बात करते हैं, आपने गरीबों के साथ विश्वास घात किया है, आज कमाटर दो हदार पचास केजी में, पेटरल एक सो दो लीटर का, एल पी जी बारो सो सिलिंडर का, मिल्क, अजदूत के दाम आपको economy की बात करते हैं, largest, fastest growing economy की बात करते हैं, जाएए ये भाशा, उस अजदात मंडी की उस आद्वी के सामने वो रखे, जिसके आसु आज पूरे देश ने देखा है, जो कहता है, रो रोके, कि मेरे पास पैसा नहीं है, ये GDP और fastest growing economy की बाते, उनको समझाईएगा, आप किसान की बात करते हैं, आपकी ये डेटा में आज को मिला है, कि लगबग 10,000 किसानों ने आत्महत्या कर दी है, जिसमें से किसान है, श्रमिक है, कल्टिवेटर्स है, ये है, पार्लिमेंट में आज उत्तर आता है कि M.G.N. रगा में पाच करों लोगों को आज M.G.N. से बाहर कर दिया है, ये आपका दिकास है, तो सर, ये आप, आप गरीबों पे विश्वास घाट करिये, हम राजिस्थान की तरह देश में महिंगाई में हम राहत लाएंगे, आप आदिवासियों में अत्याचार करे, हम आदिवासी 14 महिलाओं और एंजियों के साथ, हम भा 24 में भारत जीतेगा, इंडिया जीतेगा, इन्ता आहंकार मत करिये, इनी बातों के साथ मैं आपना प्रस्ताव नहीं पर रखता हूं, धन्यवाद निशिकान दूबे